hello doston, आज के इस video में हम national human rights commission of India को पढ़ेंगे। आज के इस video में हम भारतीय राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग को पढ़ेंगे। काफ़ी डिटेल में यहाँ पे सारी बातें कवर की जाएंगी, आप video को पूरा देखना, सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। यहाँ पे हम बात करेंगे कि मानव अधिकार होता क्या है। दोस्तों बात करेंगे कि जो नेशनल स्तर पर जो भारत का जो राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग है, इसकी क्या संरचना क्या है इसकी, ठीक है, इसका इसकी बनावट क्या है, इसमें क्या कौन कौन कितने लोग शामिल हैं, इसका स्ट्रक्चर क्या है, इसको समझेंगे। इसकी कार्य प्रणाली क्या है, ये कैसे कार्य करता है और इसके मतलब इस, इसने कौन कौन से कार्य अपने हाथों में ले रखे हैं, कई सारी बातें होंगी। इसके समक्ष क्या चुनौतियां हैं, इसकी भी आज की video में हम बात करेंगे। तो दोस्तों कई सारी बातें की जाएंगी, बस आप video पूरा देखिए, आपको सारी बातें समझ में आ जाएंगी। अब दोस्तों यहाँ पे हम बात करने जा रहे हैं राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग की संरचना के बारे में। यहाँ पे अभी हम बात करने जा रहे हैं। ध्यान रखना, संरचना को समझना आसान है, टफ नहीं है, लेकिन बस यहाँ पे थोड़ा आपको ध्यान थोड़ा ज़्यादा देना पड़ेगा। आगे की चीज़ें बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएंगी आपके लिए, लेकिन बस थोड़ा यहाँ पे आप थोड़ा ध्यान ज़्यादा दें। यहाँ पर जो चीज़ें हैं वो थोड़ा आपको याद भी करनी पड़ सकती हैं। अब देखिए दोस्तों, बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होंगे कि मानव अधिकार क्या होता है। देखिए दोस्तों, मानव अधिकार एक ऐसे अधिकार होते हैं जो कि इंसान के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक हैं। मानव के विकास, मानव की गरिमा के लिए या मानव को अपना विकास करने के लिए, अपना अस्तित्व बनाए रखने के लिए कुछ अधिकारों की आवश्यकता होती है, तो उन्हें हम मानव अधिकार कहते हैं। जो मतलब बहुत ज़्यादा मूल अधिकार, आप ये कह सकते हो कि मतलब बहुत ज़्यादा जो आवश्यक अधिकार हैं उन्हें आप मानव अधिकार की श्रेणी में रख सकते हो। बाकी मानव अधिकार क्या है, तो ये चीज़ें आपको जब आप video के एंड में एक टॉपिक है ना, अगर आप उसे देखोगे, अगर आप video को एंड तक देखो देख लोगे तो मैं आपको उस वाले टॉपिक में अच्छे से समझा दूंगा। देखिए एक चीज़ होती है कि डेफिनेशन बोल दो और आप समझ जाओ, तो डेफिनेशन तो मैंने यहाँ पे वो बता दिया आपको कि कि मानव के एक ऐसे अधिकार जो उसके विकास, व्यक्तित्व और गरिमा के लिए बहुत आवश्यक हैं, उन्हें हम मानव अधिकार कहते हैं। लेकिन अगर आपको इसे सही में ज़मीनी स्तर पर समझना है तो आप video को एंड तक देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। तो मानव अधिकार क्या है, तो अभी इस टॉपिक को आप माइंड से हटा दीजिए, इसको हम लास्ट में समझ लेंगे, ठीक है, कोई इशू नहीं है। अब हम बात कर रहे हैं कि इसका स्ट्रक्चर क्या है। अब देखिए, मानव अधिकार आयोग एक बहुसदस्यीय संस्था है, मतलब एक से ज़्यादा सदस्य इसमें होते हैं, जिसमें एक अध्यक्ष होता है और पांच सदस्य होते हैं, मतलब छह सदस्य हो गए, ठीक है। आयोग का अध्यक्ष भारत का कोई सेवानिवृत्त यानी कि रिटायर मुख्य न्यायाधीश सीजेआई होता है, और या एक उच्चतम न्यायालय का, उच्चतम मतलब होता है सुप्रीम कोर्ट, याद रखना, उच्चतम न्यायालय मतलब होता है सुप्रीम कोर्ट, उच्च न्यायालय मतलब हाई कोर्ट, तो उच्चतम न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश होना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों एक सदस्य उच्चतम न्यायालय में कार्यरत अथवा सेवानिवृत्त न्यायाधीश होना चाहिए चाहिए। इसके अलावा एक उच्च न्यायालय का सदस्य कार्यरत या सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश होना चाहिए।
इसके साथ ही तीन अन्य व्यक्तियों को मानव अधिकार से संबंधित जानकारी अथवा कार्य अनुभव होना चाहिए। अब यहाँ पे बात को समझिए दोस्तों, यहाँ पे देखिए दोस्तों, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग की अगर हम बात करें तो संरचना की बात करें तो इसमें छः सदस्य हैं, ठीक है। छः में से आप पाँच यहाँ पे रखिए, पाँच सदस्य क्या है, नॉर्मल सदस्य हैं ये, और एक अध्यक्ष होता है। अब पहले बात करते हैं अध्यक्ष की। अब अध्यक्ष कौन होता है, तो देखिए कोई सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश, मान लीजिए कोई सीजीआई ऑफ इंडिया, कोई सीजीआई ऑफ इंडिया रह चुका कोई व्यक्ति है, कोई एक व्यक्ति है जो अब रिटायर हो चुका है लेकिन पहले वो सीजीआई था, कोई भारत का सुप्रीम कोर्ट का जो मुख्य न्यायाधीश रह चुका है, कोई सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश है भारत का, ठीक है, रिटायर्ड, ठीक है, सेवानिवृत्त, तो वो इसका एक अध्यक्ष हो सकता है। या फिर कोई वही मतलब बात है यहाँ पर कि कोई दूसरा भी सदस्य, कोई सुप्रीम कोर्ट का कोई दूसरा सदस्य है, कोई न्यायाधीश है, तो वो इसका सदस्य बन सकता है, सॉरी अध्यक्ष बन सकता है या अध्यक्ष हो सकता है। तो यहाँ पे बात को सिंपल करते हैं और सिंपल करते हैं कि राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग में एक अध्यक्ष होता है, ठीक है। अध्यक्ष के लिए मतलब यहाँ पे एक चीज़ तय की गई है कि अध्यक्ष कौन हो सकता है, तो कोई भारत का कोई सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश या फिर सुप्रीम कोर्ट का ही कोई न्यायाधीश इसका एक अध्यक्ष हो सकता है। तो यहाँ पे अध्यक्ष को आपने समझ लिया, सिंपल सी बात है। राष्ट्रीय मानव अधिकार मानव अधिकार आयोग का एक अध्यक्ष होता है, ठीक है, कोई रिटायर सीजेआई हो सकता है या सुप्रीम कोर्ट का कोई जज हो सकता है एक अध्यक्ष। यहाँ पे अध्यक्ष समझ में आ गया आपको, ठीक है, आ गया। अब पाँच सदस्य होते हैं इसके और पाँच सदस्य अब क्या होते हैं, तो यहाँ पे इसको यहाँ पे देखिए, एक सदस्य सुप्रीम कोर्ट में कार्यरत या सेवानिवृत्त न्यायाधीश। अब मान लीजिए कोई सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश है तो वो इसका एक सदस्य बन सकता है, सुप्रीम कोर्ट का कोई न्यायाधीश है तो वो इसका सदस्य बन सकता है, चाहे वो रिटायर हो या अभी करंट में भी सुप्रीम कोर्ट में काम कर रहा हो तो वो भी। इसके अलावा एक हाई कोर्ट का, एक हाई कोर्ट का न्यायाधीश हो सकता है वो, या फिर कोई सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश है या हाई कोर्ट का कोई कार्यरत मुख्य न्यायाधीश है तो वो इसका एक सदस्य होगा। और दोस्तों इसके जो तीन सदस्य होंगे, बाकी जो तीन सदस्य होंगे उन्हें मानव अधिकार के बारे में जान अच्छी जानकारी होनी चाहिए, तो वो इसके सदस्य होंगे। तो यहाँ पे आपको पाँच सदस्यों की बात अच्छे से समझ में आ गई, नहीं आई तो आप भाई याद करो इस चीज़ को, अगर आपको समझ नहीं आया तो आप बस इसको याद कर लो और कुछ नहीं, ठीक है। मैंने आपको समझा दिया, एक बार फिर आप, आपको समझा देता हूँ। एक अध्यक्ष होगा, अध्यक्ष क्या होगा, अध्यक्ष कोई सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश हो सकता है या फिर सुप्रीम कोर्ट का कोई न्यायाधीश हो सकता है अध्यक्ष, अध्यक्ष इसका। इसके अलावा पांच और सदस्यों की बात की गई है, पांच में से जो एक सदस्य होगा वो सुप्रीम कोर्ट में कार्यरत या सेवानिवृत्त न्यायाधीश होगा। इसके अलावा कोई, कोई हाई कोर्ट का, किसी हाई कोर्ट का कोई सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश या कोई अन्य मुख्य न्याय, मतलब कोई कार्यरत मुख्य न्यायाधीश भी हो सकता है। तो एक सुप्रीम कोर्ट से, एक हाई कोर्ट से, हाई कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश हो सकता है, ठीक है, सदस्य इसका। और जो बाकी तीन जो सदस्य हैं इसके, उन्हें मानवाधिकार के बारे में अच्छी जानकारी होनी चाहिए, तो वो इसके सदस्य बनेंगे। तो यहाँ पे अभी हमने बात की छः सदस्यों के बारे में, एक अध्यक्ष की बात की और पांच सदस्यों की बात कर ली, ठीक है। यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं।
ओके, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे एक, यहाँ पे एक नई चीज़ सामने आती है कि इन सदस्यों के अलावा, ये तो पूर्णकालिक सदस्य, अभी हमने बात कर ली छः सदस्यों की, इस इनके अलावा इसी आयोग में, मानवाधिकार आयोग में सात अन्य पदेन सदस्य होते हैं, सात और सदस्य होते हैं। अभी हमने छः की बात की, एक अध्यक्ष और पांच सदस्यों की। अब इसमें सात सदस्य और होते हैं दोस्तों, सात अलग और सदस्य होते हैं। अब ये क्या है तो इसको देख लो। यहाँ दोस्तों इसमें सात अन्य पदेन सदस्य भी होते हैं जो कि राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति व राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग, राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष, राष्ट्रीय अन्य पिछड़ा वर्ग आयोग, राष्ट्रीय बाल अधिकार सुरक्षा आयोग और विकलांग व्यक्तियों के मुख्य आयुक्त। यहाँ पे बात को समझिए दोस्तों, अभी हमने बात की कि राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग में छः सदस्य होते हैं, ये इसके पूर्णकालिक ये छः सदस्य हैं, लेकिन साथ में ही छः सदस्यों की यहाँ पे हमने बात की कि वो क्या कहाँ कहाँ से मतलब वो मतलब कौन कौन होते हैं। तो जैसे कि हमने बात की कि उच्चतम न्यायालय के कार्यरत या सेवानिवृत्त न्यायाधीश होते हैं या उच्च न्यायालय के कार्यरत या सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश होते हैं। तो हमने ये सारी बातें अभी यहाँ, यहाँ पर की। अब हम बात कर रहे हैं कि इसके सात अन्य पदेन सदस्य भी होते हैं, ठीक है, सात अन्य पदेन सदस्य होते हैं। अब ये कैसे चुने जाते हैं तो देखिए ये ऐसे ऐसे चुने जाते हैं कि जो अलग-अलग जो आयोग हैं, अल्पसंख्यक जो राष्ट्रीय जो अल्पसंख्यक आयोग है, राष्ट्रीय जो अनुसूचित आयोग है, अब जो राष्ट्रीय स्तर पर जो ज-, अनुसूचित जनजाति आयोग है, ठीक है, अनु-, अनुसूचित जाति आयोग और जनजाति आयोग है, जो महिला आयोग है, ठीक है, इनके जो अध्यक्ष हैं या फिर जो राष्ट्रीय अन्य पिछड़ा जो वर्ग है या जो राष्ट्रीय बाल अधिकार सुरक्षा आयोग है या जो विकलांग व्यक्तियों के लिए जो मुख्य आयुक्त हैं वो चुने जाते हैं। मतलब जो अध्यक्ष हैं या जो मुख्य आयुक्त हैं इन आयोगों में, वो ये अन्य सात मतलब सात अन्य पदेन सदस्य के तौर पर चुने जाते हैं। यहाँ पे आपको बात समझ में आ गई होगी। और इन सात सदस्यों में से कम से कम एक का महिला होना आवश्यक है। सिंपल सी बात है। यहाँ पर राष्ट्रीय मानव अधिकार की आयोग की संरचना में हमने बात की कि यहाँ पे एक अध्यक्ष और पांच सदस्य होते हैं जिनकी यहाँ पे हमने बात कर ली थी, ठीक है। इसके अलावा सात और सदस्य होते हैं और ये जो सात सदस्य होते हैं इनमें से कम से कम एक को महिला, एक महिला होना आवश्यक है। और इन सात सदस्यों को कहाँ से चुना जाता है तो जो राष्ट्रीय अल्पसंख्यक या अनुसूचित जाति जनजाति जो इत्यादि आयोग हैं, इनके जो अध्यक्ष हैं या आयुक्त हैं तो उनको चुना जाता है यहाँ पर। तो यहाँ तक बातें आपको समझ में आ गई होंगी। अब देखिए दोस्तों, यहाँ, यहाँ तक आपको I hope यहाँ तक सारी बातें क्लियर हो गई होंगी, यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है, सारी चीज़ें आसान है, ठीक है, टफ नहीं है। आयोग के अध्यक्ष व सदस्यों की नियुक्ति, अब नियुक्ति की बात हो रही है यहाँ पर, एक ही टॉपिक में हम कई सारी बातें कर रहे हैं। यहाँ पे अभी संरचना का ही टॉपिक चल रहा है लेकिन इसमें कई सारी बातें हो रही हैं। संरचना को अभी हमने समझा, अब नियुक्ति की भी बात इसमें कर रहे हैं हम। आयोग के अध्यक्ष व सदस्यों की जो नियुक्ति है दोस्तों, वो राष्ट्रपति द्वारा प्रधानमंत्री के नेतृत्व में गठित छह सदस्यीय समिति की सिफारिश पर होती है। यहाँ पे ध्यान देना, देखिए एक समिति है पर जो कि प्रधानमंत्री के नेतृत्व में गठित होती है और जब वो सिफारिश करती है राष्ट्रपति को, तब राष्ट्रपति इस आय-, इन आयोगों के सदस्यों को नियुक्त करते हैं।
अब इस समिति में दोस्तों प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष, राज्यसभा के उपसभापति, संसद के दोनों सदनों के मुख्य विपक्षी दल के नेता व केंद्रीय गृह मंत्री होते हैं। इसके अतिरिक्त भारत के मुख्य न्यायाधीश की सलाह पर उच्चतम न्यायालय के किसी न्यायाधीश अथवा उच्च न्यायालय के किसी मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति भी नियुक्ति हो सकती है। अब यहाँ पे बात को समझिए, आप लोग कंफ्यूज हो रहे होंगे तो यहाँ पे आप जरूरी नहीं कि आप यहाँ पे ये सारी बातें याद कीजिए, आप इतना भी कह सकते हैं, यहाँ पे जो एक दो लाइन है यहाँ पर आप इतना भी लिख सकते हैं, इतना भी यहाँ पे आप समझ सकते हैं। यहाँ पे बस मैंने आपको सारी डिटेल यहाँ पे रख दी है आपके लिए, आप पढ़ सकते हैं इसको। बट अगर आपको ज़्यादा हार्ड लग रहा है तो आप इसे सिंपल कर सकते हैं। कैसे सिंपल कर सकते हैं? आप नॉर्मली कह सकते हैं कि प्रधानमंत्री के नेतृत्व में एक समिति, छः सदस्यों की एक समिति गठित होती है जो कि राष्ट्रपति से सिफारिश करती है और फिर राष्ट्रपति उनकी सिफारिश के आधार पर ही आयोगों के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति करते हैं। यहाँ पे सिंपल सी ये बात है। इसके अलावा दोस्तों आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों का जो कार्यकाल है वो तीन सालों का है, अथवा जब उनकी आयु या उम्र सत्तर वर्ष हो, जो भी पहले हो का होता है, ये पुनः नियुक्ति के पात्र हैं। अपने कार्यकाल के पश्चात आयोग के अध्यक्ष व सदस्य केंद्र सरकार और राज्य सरकारों में किसी भी पद के योग्य नहीं होते। कहने का मतलब दोस्तों यहाँ पर यह है कि देखिए, अगर मान लीजिए कोई व्यक्ति है जो कि सिक्सटी एट वर्ष का है, ठीक है, अगर मान लीजिए वो वो मानवाधिकार आयोग का मतलब मानवाधिकार आयोग का सदस्य बनता है तो वो अगर दो साल बाद ही सत्तर वर्ष का हो जाएगा। तो मतलब यह है कि अगर उसकी आयु सत्तर वर्ष हो जाती है तो उसका कार्यकाल पूरा हो जाएगा, या फिर वो तीन साल का कार्यकाल पूरा कर लेता है तो उसका कार्यकाल पूरा माना जाएगा, जो चीज़ पहले हो, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए कोई आ, कोई मान लीजिए फिफ्टी एट ईयर्स का कोई व्यक्ति है, अब ये तो जाहिर सी बात है यह अपना तीन साल पूरा भी कर लेगा तब भी इसकी आयु इकसठ वर्ष ही, सिक्सटी वन ईयर्स ही होगी, ठीक है। तो ये आराम से तीन साल पूरा कर सकता है, तो तीन साल साल का कार्यकाल होता है। इसके अलावा अगर व्यक्ति की आयु सत्तर वर्ष हो जाती है, मान लीजिए कोई व्यक्ति है जो सिक्सटी एट ईयर्स पर ही चुनाव सॉरी मानवाधिकार आयोग का सदस्य बना, लेकिन उसकी आयु फिर दो साल बाद ही सत्तर वर्ष हो गई, तो तब भी मान लिया जाएगा कि उसका कार्यकाल पूरा है। और हाँ, यहाँ पे ये भी बात है कि अपने कार्यकाल के पश्चात आयोग के ये जो सदस्य हैं दोस्तों वो दोबारा भी नियुक्त हो सकते हैं, उसी पद के लिए भी मतलब दोबारा भी नियुक्त हो सकते हैं। लेकिन यहाँ पे बात यह है कि अगर इनका कार्यकाल समाप्त हो जाता है तो ये जो केंद्र सरकार है, जो राज्य सरकार है, उसके अधीन किसी पद के योग्य नहीं रह जाते, मतलब उनके उनको नौकरी नहीं मिल सकती सरक-, राज्य सरकार या केंद्र सरकार के अधीन, जो कि मानव अधिकार आयोग की सुरक्षा के लिए, स्वतंत्रता के लिए बहुत आवश्यक है। तो यहाँ तक आपको बात समझ में आई होगी। अब हम यहाँ पे बात कर रहे हैं राष्ट्रपति, अध्यक्ष व सदस्यों को उनके पद से किसी भी समय निम्नलिखित परिस्थितियों में हटा सकते हैं। अब कुछ परिस्थितियां हैं जिस समय जो राष्ट्रपति है वो मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष या सदस्यों को हटा सकते हैं। कैसे? यदि वह दिवालिया हो, कोई सदस्य है जो दिवालिया हो गया है तो उसे हटाया जा सकता है राष्ट्रपति के द्वारा, या अध्यक्ष है तो उसे। यदि वह अपने कार्यकाल के दौरान कार्यक्षेत्र से बाहर किसी प्रदत्त रोजगार, दूसरे रोजगार में वो लगा हुआ है, यदि वह मानसिक व शारीरिक कारणों से कार्य करने में असमर्थ है, मान लो कोई स्वास्थ्य सही नहीं है उसका, एक तरह से कह सकते हो, शारीरिक कारण है कोई, या फिर मानसिक रूप से वो अस्वस्थ है, मानसिक रूप से वो सही नहीं है और न्यायालय ने भी ऐसी घोषणा कर दी है कि हाँ ऐसा प्रमाण प्रमाणित करा है न्यायालय ने भी कि वो मानसिक रूप से अस्वस्थ है, तब भी उस व्यक्ति को हटाया जा सकता है राष्ट्रपति के द्वारा। इसके अलावा यदि वह न्यायालय द्वारा किसी अपराध का दोषी हो या उसे सजा उस सज़ा दी गई हो कोई, तब भी उस व्यक्ति को मानवाधिकार आयोग से हटाया जा सकता है, ठीक है, राष्ट्रपति के द्वारा। तो ये बातें हैं। इस, इसके अलावा दोस्तों राष्ट्रपति अध्यक्ष और किसी भी सदस्य को उसके दुराचरण या असक्षमता के कारण भी हटा सकता है। कहने का मतलब दोस्तों यहाँ पे ये है कि मान लीजिए कोई दुराचरण का कोई इशू है, जैसे कि किसी ने दुर्व्यवहार किया या कोई व्यक्ति कोई मानव अधिकार आयोग का कोई सदस्य या अध्यक्ष है, वो अपने कार्य करने में सक्षम नहीं है या वो मतलब अपने पद के लिए मतलब सक्षम नहीं है, अक्षमता है उसमें, तो इस कारण से भी राष्ट्रपति हटा सकता है उस सदस्य को। लेकिन हाँ, इसकी जांच होगी उच्चतम न्यायालय के द्वारा और अगर उच्चतम न्यायालय जांच में ये प्रमाणित करता है तो राष्ट्रपति हटा सकता है। तो ये चीज़ें हैं। कहने का मतलब दोस्तों ये है कि जहाँ पर मानव अधिकार मानव अधिकारों का उल्लंघन होता है तो उस मामले की जांच आयोग के द्वारा की जाती है, ठीक है। और फिर आयोग जांच करने के बाद एक कार्यवाही की सिफारिश भी करता है सरकार से कि आपको ये एक्शन लेना चाहिए कि आप या, या फिर ये या फिर जो भी एक्शन हो सकता है आप उसे जल्द से जल्द लीजिए। तो उचित कार्यवाही की सिफारिश भी आयोग करता है। तो मानव अधिकारों मानव अधिकारों का अगर उल्लंघन होता है तो उसकी जांच की जाती है आयोग के द्वारा। इसके अलावा वो उचित कार्यवाही की सिफारिश भी करता है। आयोग अपनी मर्जी से जांच कर सकता है। मान लीजिए कहीं पे पता चला कि मानवाधिकार का उल्लंघन हुआ है किसी व्यक्ति का या कहीं पर मानवाधिकारों का उल्लंघन का कोई मामला है, तो अपनी मर्जी से वो जांच कर सकता है। किसी शिकायत के बाद वो जांच कर सकता है या न्यायालय ने आदेश दिया है तो वो जांच कर सकता है, ठीक है। यदि कोई मानवाधिकार से संबंधित कोई मुद्दा न्यायालय में चल रहा हो तो आयोग उसमें हस्तक्षेप कर सकता है और अपनी राय या सलाह दे सकता है, ये भी है यहाँ पे बात। इसके अलावा आयोग जेलों और बंदी गृहों में बंद लोगों की स्थिति का अध्ययन करता है और उनके मानवाधिकारों का पालन हो रहा है या नहीं हो रहा, इसकी जांच करता है। आयोग इन स्थानों में सुधार के लिए भी सुझाव दे सकता है। इसके अलावा दोस्तों आयोग जो मानवाधिकार आयोग है वो मानव अधिकारों की रक्षा के लिए बने संवैधानिक और कानूनी प्रावधानों की समीक्षा करता है, यानी कि देखता है, रिव्यू करता है जो कानून है मानव अधिकारों से संबंधित उनको देखता है, उनको ध्यान में रखता है और उनके प्रभावी कार्यान्वयन के लिए उपाय की सिफारिश करता है कि जो कानून है मानव अधिकार से संबंधित संबंधित वो सही से लागू हो सके, इसके लिए सिफारिश भी करता है, उपाय की सिफारिश भी करता है। इसके अलावा आयोग आतंकवाद सहित उन सभी कारणों की समीक्षा करता है जिनसे मानव अधिकारों का उल्लंघन होता है और इनसे बचाव के लिए उपायों की सिफारिश करता है। मतलब आतंकवाद या कई दूसरे कारण होते हैं जिसके कारण मानव अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है, तो उसकी भी समीक्षा की जाती है और इससे, इसके, इससे बचाव के लिए कुछ उपाय हो सकते हैं, तो उसकी भी सिफारिश की जाती है आयोग के द्वारा। आयोग मानव अधिकारों से संबंधित अंतर्राष्ट्रीय संधियों और दस्तावेजों का अध्ययन करता है और उनको प्रभावशाली तरीके से लागू करने के लिए सिफारिश करता है। कहने का मतलब यह है कि मानव अधिकारों, जो मानव अधिकार का मुद्दा है दोस्तों, ह्यूमन राइट्स का जो मुद्दा है वो एक इंटरनेशनली मुद्दा है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी इसको, इसको लेकर कई सारे कानून वगैरह बनाए गए हैं, कई सारी संधियाँ हैं, तो उसके, उसको भी ध्यान में रखता है, उसका भी अध्ययन करता है ये आयोग, ठीक है। और उसको सही से लागू किया जाए तो उसके लिए सरकार से सिफारिश भी करता है। आयोग मानव अधिकारों के क्षेत्र में शोध करता है, यानी कि research करता है और इसे प्रोत्साहित करता है। आयोग अपने अनुसंधान विभाग के माध्यम से विभिन्न रिपोर्ट, पत्रिका और बुकलेट आदि प्रकाशित करता है मानव अधिकार से संबंधित, ठीक है। आयोग लोगों के बीच मानव अधिकारों की जानकारी फैलाता है, जागरूक बनाता है लोगों को, उनकी सुरक्षा के लिए उप-, उपलब्ध उपायों के लिए प्रति जागरूक करता है, ठीक है। आयोग मानव अधिकारों के क्षेत्र में कार्यरत गैर सरकारी जो एन जी ओज हैं दोस्तों, गैर सरकारी संगठन हैं, उनके प्रयासों की सराहना, उन, उन सर, ये जो संगठन है उनके प्रयासों की सराहना करता है और उनके साथ सहयोग करता है। आयोग ऐसे संगठनों को अनुदान भी प्रदान करता है, मतलब पैसे से संबंधित कुछ थोड़ी सहायता भी करता है, जो मानव अधिकार की जागरूकता बढ़ाने या उनकी रक्षा करने के लिए कार्य करते हैं। ऐसे आवश्यक कार्यों को करना, इसके साथ ही दोस्तों मानव अधिकार आयोग ऐसे कुछ आवश्यक कार्य करता है जो मानव अधिकारों के प्रचार के लिए आवश्यक हों। तो यहाँ पे ये मानव अधिकारों से संबंधित मानव अधिकार आयोग के कुछ कार्य थे। यहाँ पे अभी हमने इसको देखा, यहाँ पे आपको I hope सारे कार्य समझ में आ गए होंगे। बहुत आसान है, ज़्यादा डीपली मतलब यहाँ पे ज़्यादा टफ है नहीं, तो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे समझ में आ गई होंगी कि मानव अधिकार आयोग के क्या-क्या कार्य हैं। तो ये कार्य हैं। अभी हम दूसरे टॉपिक्स को भी पढ़ेंगे तो और अच्छे से सारी चीज़ें आपकी, आपको यहाँ पे क्लियर होंगी। अब हम यहाँ पे बात कर रहे हैं मानव अधिकार आयोग की कार्य प्रणाली की। कार्य प्रणाली महत्वपूर्ण है कि किस तरह से मतलब ये कार्य प्रणाली होती है इसकी, तो इसको एक बार देख लेते हैं क्या है इसमें, क्या बातें लिखी हैं। तो देखिए दोस्तों, मानव अधिकार आयोग का मुख्यालय दिल्ली में है, लेकिन वह देश के अन्य हिस्सों में भी अपने दफ्तर खोल सकता है। सिंपल बातें हैं, ज़्यादा समझा नहीं रहा हूँ, रीड कर रहा हूँ मैं यहाँ पे ज़्यादा, क्योंकि जहाँ सिंपल लगता है वहाँ पे मैं ज़्यादा समझाऊंगा नहीं। आयोग को अपने काम करने के लिए सरकार द्वारा अधिकार और शक्ति दी गई है। आयोग को न्याय के अनुसार काम करना है, मतलब कानून के अनुसार जो जो मतलब न्याय है उसके अनुसार काम कर, करना होता है आयोग को। और इसका जो मुख्यालय है दोस्तों वो दिल्ली में है। इसके अलावा वो अन्य जगह पर भी अपने दफ्तर खोल सकता है, ठीक है। इसके साथ ही मानव अधिकार आयोग को केंद्र या राज्य सरकार से किसी भी तरह की जानकारी या रिपोर्ट मांगने का अधिकार है। मानव अधिकार आयोग केंद्र या राज्य सरकार से रिपोर्ट मांग सकता है किसी विषय को लेकर, ठीक है। आयोग को यह जानने का अधिकार है, जानना है कि मानवाधिकार का पालन किया जा रहा है या नहीं, ठीक है।
मानवाधिकार आयोग के पास एक अपना जांच दल है जो मानवाधिकारों के उल्लंघन या की शिकायत की जांच करता है। जांच सॉरी आयोग को किसी भी अधिकारी या एजेंसी की मदद लेने का अधिकार है। आयोग और गैर सरकारी संगठनों के बीच भी एक अच्छा संबंध है जो मानवाधिकारों के उल्लंघन की सूचना देते हैं। जो आयोग है दोस्तों, मानवाधिकार आयोग, ये कुछ गैर सरकार सरकारी संगठन है तो उनके साथ भी अच्छा संबंध बना के रखता है, मतलब उनसे भी कई सारी सहायता मिलती है, क्योंकि जो एन जी ओज़ वगैरह होती हैं वो भी तो इस दिशा में काम करते हैं ना कि कहीं पर मानवाधिकार का उल्लंघन हो रहा है तो वो मानवाधिकार आयोग को सूचित कर देते हैं, तो इससे सहायता मिलती है। तो ये चीज़ें हैं। मानवाधिकार आयोग को एक वर्ष से ज़्यादा पुराने मामले, सिंपल सी बात है दोस्तों, अगर कोई मामला एक साल से पुराना है, ठीक है, एक वन साल से, एक साल से कोई पुराना मामला है तो उसकी जांच नहीं कर सकता मानवाधिकार आयोग। एक साल से अंदर जितने भी मामले आ रहे हैं मानवाधिकार से संबंधित, तो ये उसकी जांच ही कर सकता है। आयोग जांच के दौरान या उपरांत निम्नलिखित में से कोई भी कदम उठा सकता है। इस ये कुछ कदम भी उठा सकता है, कोई कार्यवाही भी कर सकता है। तो क्या है वो, तो यहाँ पे ये देख लीजिए आप, ये पीड़ित व्यक्ति को क्षतिपूर्ति या नुकसान के भुगतान के लिए संबंधित सरकार या प्राधिकरण को सिफारिश कर सकता है। मान लीजिए एक सरकार ने या किसी सरकारी कर्मचारी के द्वारा या सरकारी संस्था के द्वारा किसी व्यक्ति का या कुछ लोगों के अधिकारों का उल्लंघन किया गया, मानव अधिकारों का उल्लंघन किया गया, तो ऐसे में ये क्षतिपूर्ति की सिफारिश कर सकता है कि व्यक्ति की क्षतिपूर्ति की जाए, ठीक है, या उसे कुछ पैसा वगैरह दिया जाए, तो ये क्षतिपूर्ति की सिफारिश कर सकता है। इसके अलावा यह दोषी लोक सेवक, मान लीजिए कोई सरकारी कर्मचारी है जिसने मतलब कोई दोषी, मतलब जिसने किसी व्यक्ति के मानव अधिकारों, मानव अधिकार का उल्लंघन किया है, तो उसके विरुद्ध बंदीकरण हेतु कार्यवाही प्रारंभ करने के लिए संबंधित सरकार, मतलब उस कर्मचारी के विरुद्ध कार्यवाही चालू करने के लिए, कार्यवाही करने के लिए सरकार से सिफारिश कर सकता है, जो संबंधित जो विभाग है उससे सिफारिश कर सकता है। इसके अलावा यह संबंधित सरकार या प्राधिकरण को, जो विभाग है उसको पीड़ित को तत्काल अंतरिम सहायता प्रदान करने की सिफारिश कर सकता है। आयोग इस संबंध में आवश्यक निर्देश, आदेश या रिट के लिए उच्चतम न्यायालय या उच्च न्यायालय में जा सकता है। इसके अलावा कोई मतलब मामला है तो उससे संबंध में कोई निर्देश, आदेश या रिट जारी करवाने के लिए वो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट भी जा सकता है। कौन? मानवाधिकार आयोग। तो ये कार्यवाही मानवाधिकार आयोग कर सकता है, ठीक है, ये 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 और ये। तो यहाँ पे हमने ये बातें समझी। अब यहाँ पे आयोग की भूमिका समझना बहुत आवश्यक है, क्योंकि अभी इतनी देर से मैं यही बता रहा हूँ कि आयोग सिफारिश कर सकता है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे बात को समझिए। तो उक्त ऊपर जो मैंने अभी बातें आपको अभी यहाँ पे बताई आपको, तो उनसे स्पष्ट होता है कि आयोग का कार्य वस्तुतः सिफारिश या सलाहकार का होता है। मतलब वो सलाह दे रहा है कि भाई जो मतलब सरकार का जो सरकारी मतलब विभाग है कि आप ये कार्यवाही कीजिए, यहाँ पर मानवाधिकार का उल्लंघन हुआ है इस जगह पर, तो आप इसके लिए जल्द जल्द से जल्द पीड़ित जो पक्ष है उसकी हेल्प कीजिए, उसको सहायता दीजिए, और जो मतलब जो विरोधी पक्ष है जिसने मानवाधिकार का उल्लंघन किया है उसको दंड दीजिए या उसके विरुद्ध कार्यवाही कीजिए। इसके लिए ये बस क्या कर रहा है, सिफारिश करता है, ठीक है। आयोग मानवाधिकार उल्लंघन के दोषी को दंड देने का अधिकार नहीं रखता है, ध्यान देना। ना ही आयोग पीड़ित को किसी प्रकार की सहायता जैसे कि आर्थिक सहायता दे सकता है।
आयोग की सिफारिश, सिफारिशों संबंधित सरकार अथवा प्राधिकार अधिकारी पर बाध्य नहीं है, परंतु उसकी सलाह पर की गई कार्यवाही पर उसे आयोग के एक महीने के भीतर सूचित करना होता है। कहने का मतलब यह है कि कहने के लिए आप यूँ कह सकते हैं कि आयोग क्या है, मतलब नॉर्मली सिफारिश कर रहा है, सलाहकारी इसकी एक भूमिका है, लेकिन फिर भी आयोग ने जो सिफारिश की है दोस्तों, जिस भी विभाग को सिफारिश की है, तो उस पर क्या कार्यवाही की गई आयोग की सिफारिश पर। मानव अधिकार आयोग ने मान लीजिए कुछ कहा, मान लीजिए सरकारी कोई संस्था है, मानव अधिकार आयोग ने उससे कुछ कहा कि आपको ये कार्यवाही करनी चाहिए, सिफारिश कर दी मानव अधिकार आयोग ने, तो बाद में जो जिस आयोग से उसने मतलब जिस संस्था से उसने कहा, अब क्या कार्यवाही की गई, क्या कार्यवाही नहीं की गई, इसके बारे में बताना पड़ेगा उस सरकारी दफ्तर को एक महीने के अंदर। इस संदर्भ में आयोग के एक भूतपूर्व सदस्य ने यह पाया कि सरकार आयोग की सिफारिशों को पूर्णतः नहीं नकारती। आयोग की भूमिका सिफारिशें व सलाहकारी हो सकती हैं, तथापि सरकार आयोग द्वारा दिए गए मामलों पर विचार करती है। इस प्रकार यह कहना व्यर्थ होगा कि आयोग शक्तिविहीन है। आयोग अपने अधिकार का पूर्ण रूप से प्रयोग करता है और कोई भी सरकार इसकी सिफारिशों को नकार नहीं सकती। सशस्त्र बलों के सदस्यों द्वारा दिए किए गए मानवाधिकार उल्लंघन के उल्लंघन के मामलों में आयोग की भूमिका, शक्तियां व न्यायिकता सीमित है। सिंपल सी बात है दोस्तों, यहाँ पे यही कहा जा रहा है, जैसे कि यहाँ पे ये बात कही गई है, एक भूतपूर्व सदस्य रहे तो इन्होंने भी ये कहा है कि सरकार के मतलब जो सिफारिशें की जाती हैं मानवाधिकार आयोग के द्वारा, सरकार उसको पूरी तरह नकारती नहीं है। ऐसा नहीं है कि मान लो मानवाधिकार आयोग ने कोई सिफारिश की सरकार से और सरकार ने उसको नहीं माना, तो ऐसा नहीं, सरकार उसकी कुछ सिफारिशों को मानती भी है, ठीक है। कुछ कार्यवाही आवश्यक मतलब कुछ कार्यवाही अवश्य की जाती है। तो ऐसा कहना कि जो आयोग है, मानवाधिकार आयोग है, वो शक्ति विहीन है, उसके पास शक्ति नहीं है, तो ऐसा कहना गलत होगा। आयोग जो ये जो दोस्तों आयोग है वो अपने पूरे जो भी अधिकार इसको प्राप्त है उसका पूरी तरह प्रयोग करता है ये। इसके अलावा जो सशस्त्र बल हैं, ठीक है, तो उनसे सम, उनसे संबंध में इसके पास जो अधिकार है वो थोड़े सीमित हैं। मानव अधिकारों के मामलों से संबंधित जो इसके अधिकार हैं वो सशस्त्र बलों से संबंध में सीमित हैं। इस संदर्भ में आयोग केंद्र और, और केंद्र सरकार से रिपोर्ट प्राप्त कर सक कर अपनी सलाह दे सकता है। केंद्र सरकार को तीन महीने के भीतर आयोग की सिफारिशों पर की गई कार्यवाही के बारे में बताना होगा। तो देखिए यहाँ पे देखिए, जब जो आयोग है वो केंद्र सरकार को अगर कोई सिफारिश भी करता है, सलाह भी देता है, तो जो केंद्र सरकार है वो तीन महीने के भीतर आयोग की सिफारिश पर कार्यवाही के बारे में बताना भी होता है उसको। आयोग अपनी वार्षिक अथवा विशेष रिपोर्ट केंद्र सरकार व संबंधित जो राज्य सरकार है उसको भेजता है। इन रिपोर्ट्स को विधायिका यानी कि संसद में या जो राज्य की विधान पालिका है या विधानसभा है तो उसमें रखा जाता है। इसके साथ ही वे विवरण भी होते हैं जिनमें आयोग द्वारा की गई सिफारिशों पर की गई कार्यवाही का उल्लेख है या तथा ऐसी किसी कार्यवाही को ना मानने के कारण का उल्लेख होता है। कहने का मतलब दोस्तों ये है कि देखिए, आयोग ना अपनी जो वार्षिक या जो विशेष रिपोर्ट होती है उनको भी केंद्र सरकार और राज्य सरकारों को सौंप देता है। अब केंद्र सरकार के द्वारा या राज्य सरकार के द्वारा इन्हें विधायिका में प्रस्तुत किया जाता है और साथ में ये भी बताया जाता है कि सरकार ने मानवाधिकार आयोग ने जो सिफारिश की थी उस पर क्या कार्यवाही की, सरकार ने क्या एक्शन लिया, ठीक है, ये भी लिखा जाता है। और साथ में मान लीजिए सरकार मानवाधिकार आयोग ने कोई सिफारिश की और सरकार ने कोई एक्शन नहीं लिया तो कोई एक्शन क्यों नहीं लिया सरकार ने, ठीक है, तो उस वो भी बताया जाता है रिपोर्ट्स में। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे की जाती हैं। तो ये इससे पता चलता है कि मानव आयोग जो मानव अधिकार आयोग है इसकी एक अहम भूमिका है। तो I hope दोस्तों यहाँ तक आपको बातें समझ में आई होंगी। अभी हमें बात करनी है कि मानव अधिकार आयोग के समक्ष क्या चुनौतियां हैं, लेकिन उससे पहले यहाँ पे बात करते हैं आयोग का कार्य निष्पादन। अब मानव अधिकार क्या होते हैं ये आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा कि मानव अधिकार का मतलब क्या होता है, ह्यूमन राइट्स का मतलब क्या होता है। तो देखिए, अब ये जो मानव भारत में जो ये राष्ट्रीय स्तर पर ये जो मानव अधिकार आयोग है, इसके कार्य निष्पादन में आप देखेंगे कि इसने अनेक विषय अपने हाथ में लिए हुए हैं। ये अनेक विषयों पर अपना मतलब काम करता है, जैसे कि बंधुआ मजदूरी की समाप्ति या रांची, आगरा, ग्वालियर में मानसिक अस्पताल, ठीक है, अस्पतालों का संचालन, तो कई सारे विषय हैं। तो आप यहाँ पे इन्हें देख सकते हैं, इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। भोजन का अधिकार से संबंधित मुद्दे, बाल विवाह निषेध अधिनियम उन्नीस सौ उनतीस की समीक्षा, बाल अधिकार पर अभी समय से संबंधित प्रोटोकॉल, ठीक है, बाल श्रम की समाप्ति, बच्चों के खिलाफ यौन हिंसा पर मीडिया के लिए मार्गदर्शिका, यौन पर्यटन पर एवं अवैध व्यापार के रोक रोक के लिए संवेदनी संवेदीकरण कार्यक्रम, ठीक है, महिलाओं एवं बच्चों का अवैध व्यापार। तो मतलब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आप, तो ये जितनी भी चीज़ें हैं ये मानव अधिकार से संबंधित है और इन मुद्दों को मानव अधिकार आयोग ने अपने हाथ में ले रखा है। जैसे कि अगर मान लीजिए कहीं पर जैसे कि रेलगाड़ियों में महिला यात्रियों का उत्पीड़न, अगर ऐसा कोई भी मतलब कोई केस आता है तो मानव अधिकार आयोग उसकी जांच कर सकता है, ठीक है। हाथ से मैला साफ कराने की प्रथा, तो मतलब जैसे जो बहुत मतलब बेकार जो प्रथाएं रही जो मानव के लिए सही नहीं है, ऐसी प्रथाएं हैं जो मानव की रिस्पेक्ट को नीचा नीचे करती हैं, मानव की गरिमा के लिए नहीं सही नहीं है, मानव मानव के व्यक्तित्व के विकास के खिलाफ हैं, तो ऐसे अधिकारों को ये अपने पास रख रहा है, अपने हाथ में रखता है। और अगर ऐसा कहीं उल्लंघन या ऐसा कोई मामला आता है सामने तो ये उस पर अपनी जांच वगैरह करता है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं पुलिस पुलिस द्वारा गिरफ्तारी भी शक्ति का दुरुपयोग और रोकने के लिए दिशा निर्देश। मतलब देखिए, अब पुलिस के द्वारा गिरफ्तारी की जा रही है तो उस समय भी तो व्यक्ति के पास कुछ अधिकार होते हैं ना गिरफ्तारी के टाइम पर भी, तो ऐसे में भी व्यक्ति के जो अधिकार हैं उसका उल्लंघन ना किया जाए, उसके कुछ जो अधिकार हैं उनको सुरक्षित रखा जाए, तो ये सारी चीज़ें हैं यहाँ पर। तो यहाँ पे आप दोस्तों आप यहाँ पे समझ सकते हैं कि मानवाधिकार का क्या मतलब है, इसको और, और अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा यहाँ पर। वैसे मानवाधिकार क्या क्या होता है तो मैंने आपको स्टार्टिंग में एक परिभाषा के तौर पर बताया था कि जो व्यक्ति के विकास के लिए, व्यक्तित्व के लिए, गरिमा के लिए बहुत आवश्यक जो अधिकार है उन्हें हम मानवाधिकार कह देते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आप और अच्छे से समझ सकते हैं। बाकी यहाँ पर कई सारे ये कार्य हैं, मतलब विषय हैं जो जिन्हें मानवाधिकार आयोग ने अपने हाथों में ले रखा है। यहाँ पर ऐसा नहीं कि इन सभी को आपको याद करना है, कुछ कुछ आप यहाँ पे समझ सकते हैं, देख सकते हैं इनको, इनका चाहे तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। सा, सारा आप याद भी नहीं कर पाएंगे यहाँ पर, इन्हें समझ सकते हैं आप, हल्का हल्का देख सकते हैं, ठीक है। तो ये इसके अधिक इनके यहाँ पे ये सारे मतलब विषय हैं जिनके ऊपर मानवाधिकार आयोग काम करता है। इसके साथ ही दोस्तों देश के लिए एक शरणार्थी कानून को अपनाने पर चर्चा, मतलब कई सारे विषय हैं इसमें देख सकते हैं आप। तो ये सारी चीज़ें हैं यहाँ पर। अब यहाँ दोस्तों हम बात कर रहे हैं मानव अधिकार आयोग के सामने क्या चुनौतियां हैं, तो इसको हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो संसाधन की कमी है, ठीक है, संसाधन की कमी देखी जाती है कई बार, ठीक है, तो ये एक बहुत बड़ी कमी है। स्वतंत्रता की कमी, कहने के लिए मानव अधिकार आयोग एक बहुत बड़ी संस्था है, मैंने आपको बताया अभी कितनी मतलब कितनी सारी बातें हमने यहाँ पे की, भूमिका अभी हमने समझा, लेकिन स्वतंत्रता की कमी आपको इसमें देखने को मिलेगी। क्यों? क्योंकि सरकार का एक नियंत्रण इसमें देखने को मिलता है। इसके अलावा विधानों और कानून कानूनों का अभाव, जो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग है इसके पास अपने निर्णयों को लागू करने का कोई सीधा अधिकार नहीं होता, मतलब ये सिफारिश करता है, ये सिफारिश करता है। जैसे कि मान लीजिए पुलिस है तो पुलिस को ये सिफारिश करेगा कि यहाँ पे मानवाधिकार का उल्लंघन हुआ है तो आप कार्यवाही कीजिए। हालांकि पुलिस के ऊपर भी एक दबाव होता है क्योंकि पुलिस को भी पता होता है कि ये मानवाधिकार आयोग आयोग है तो ये एक कोई छोटा मोटा मतलब संगठन तो है नहीं, लेकिन फिर भी ये सीधे कोई कार्यवाही नहीं करता, ये सिफारिश के माध्यम से कार्यवाही करवाता है, तो इसके पास कोई सीधा अधिकार नहीं है। तो अगर मान लीजिए पुलिस उस समय कार्रवाई ना भी करे तो ऐसा नहीं है कि इसके पास बहुत शक्ति है कि ये तुरंत कार्रवाई करवा ही देगा मानवाधिकार आयोग, तो यहाँ पे ये कमी है इसमें। इसके अलावा जन चेतना की कमी, जन चेतना की कमी मतलब जागरूकता की कमी है। अक्सर लोगों को अपने मानव अधिकारों मानव अधिकारों के बारे में पूरी जानकारी नहीं होती, जिससे कि एन एच आर सी यानी कि जो राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग है, ये काम इसके काम करने में बाधा आती है। तो ये चुनौतियां हैं जो इसके सामर्थ्य और प्रभावशीलता को प्रभावित करती हैं। तो I hope दोस्तों यहाँ तक आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी। यहाँ पर हमने मानवाधिकार आयोग के सामने कई चुनौतियाँ हैं, इसको भी हमने यहाँ पर देख लिया। तो यहाँ पे जो मानव अधिकार आयोग था इसको हमने काफ़ी डिटेल में समझा। I hope यहाँ पे सारी बातें आपको क्लियर हुई होंगी। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और comment करके अपना फीडबैक जरूर दें। Thank you.